नमस्कार दोस्तों, इनकी आयु 59 इयर्स है और ये सरकारी जॉब से रिटायर्ड हो चुके हैं। अब ये कंसल्टिंग का काम कर रहे हैं। तो क्या इनके जीवन में किस तरह की स्थिति है? इनके जीवन में आने वाला समय इनके लिए भाग्योदय लेकर आने वाला है। जीवन के उस अंतिम पड़ाव पर इनका भाग्योदय लिखा हुआ है और मैं वो लाइनों के द्वारा आप लोगों को बताऊंगा। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ये दो उंगलियां थोड़ी सी ऊपर की तरफ हो तो ऐसे लोग जो समय पर निर्णय लेना होता है वो ले नहीं पाते और उसके बाद पछतावा होता है कि मैंने ये कार्य किया होता तो अच्छा होता था। ये पूरा स्क्वायरिश पाम है। ऐसे लोग मेहनती होते हैं और मेहनत करके अपने जीवन को सफल बनाते हैं। फर्स्ट फैलेंज नुकीला है तो कार्य के प्रति अच्छी खासी जीत होगी। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, लॉजिक के साथ तत्वों के साथ अपनी बात रख पाते हैं। जब ये उंगली बैंड होती है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना होती है और उंगलियां छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है। सूर्य की उंगली बड़ी है, ये हिम्मती स्वभाव व्यक्ति का शो करती है। जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो आसानी से लेते हैं ये लोग। ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंच रही तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति कमज़ोर होता है। अब इनके इंक लगे हुए पाम पर चलते हैं। एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, और ये पार्ट दबा हुआ है तो ऐसे लोग अपने मन की बात नहीं कर पाते। कहीं बैठे हो वहाँ से निकलने के बाद याद आता है मैंने ये बात बोली होती तो अच्छा होता था। और लाइन है तो बिजनेस सेंस व्यक्ति में अच्छा खासा होता है। उंगलियां छोटी है, आ, ये पार्ट उभार है तो नाम के प्रति ज़्यादा जिज्ञासा होती है। छोटा भी काम करे तो इनका मन करता है नाम होना चाहिए। अब सरकारी जॉब है तो स्क्वायर साइन है व्यक्ति के जीवन में होती है और वो इनके हाथ में भी है और अधिकारी पद वाले थे। यहाँ पर यश साइन भी है इनके हाथ में, फेम साइन जिसे कहते हैं। अब इनकी साइनों को देखते हैं। एक यहाँ पर क्लियर कट साइन है, एक इस जगह पर है, एक इस जगह पर है, और एक यहाँ पर है। तो साइनें तो है इनके हाथ में पैसा देने वाली।
ये पार्ट जब उभार होता है तो थोड़ा सुबह उठने में अच्छा नहीं लगता, कंफर्टेबल फील नहीं करता व्यक्ति। हाँ, एक बार जाग जाए उसके बाद एकदम रिलैक्स फील होता है। ये लाइन जब किसी व्यक्ति के हाथ में हो तो सरकारी लोगों में गुरु की ओर जाने वाली कोई ना कोई लाइन तो होती है। प्लस ऐसे लोगों के जीवन में बड़े-बड़े लोग संपर्क में आते हैं, यानी इनकी जितनी कैपेसिटी होगी उससे भी बड़े-बड़े लोग इनके जीवन में संपर्क में आए होंगे। Jupiter mount मेरे हिसाब से अच्छा ही है, कोई ख़राब नहीं है। तो पारिवारिक और सांसारिक समस्याएं नहीं रहती, जीवन स्टेबल रहता है इन इन समस्याओं से। अंदरूनी मंगल अच्छा ही है, तो शारीरिक ऊर्जा व्यवस्थित रहती है। पर इनकी जो जीवन रेखा पर 10-12 सालों से थोड़ी सी डिस्टर्ब है, तो हल्की सी तबीयत नरम गरम रहती है, पर मंगल अच्छा होने से कहीं ना कहीं ये टिके हुए हैं। बाहरी मंगल उससे भी ज़्यादा अच्छा है। और प्लस देखिए, ये जब लाइनें होती है तो ऐसे लोगों पर अगर कोर्ट केस भी हो तो इनको विजय प्राप्त होती है। और मंगल अच्छा है, जब किसी से मिलेंगे एनर्जी के साथ मिलेंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है। इनका चंद्र बहुत अच्छा है, सरकारी जॉब होने के बावजूद इनके संतान विदेश में सेटल है। और उसकी साइन देखिए, आपको यहाँ ही क्लियर कट समझ में आ जाएगी। एक ट्रायंगल यहाँ पर है, एक ट्रायंगल इस जगह पर है। ये व्यक्ति को कवि बनाता है, विदेश से धन प्राप्ति के योग बनाता है। छोटे छोटे स्क्वायर साइन भी है, तो व्यक्ति सच्चाई पसंद इंसान होता है, उसे झूठ पसंद नहीं आता। और ये यात्रा रेखा है, यहाँ पर भी यात्रा रेखा है, तो ये व्यक्ति को जीवन में यात्राएं करवाते हैं। अभी भी ये यात्रा करने वाले हैं और ये फोर्क भी व्यक्ति को यात्रा करवाता है। ये इतनी छोटी सी लाइन भी थोड़ा सा हाजमे का प्रॉब्लम तो देती है। यहाँ पर शेर सट्टे की लाइन है, व्यक्ति को शेर सट्टे में इंटरेस्ट जाता है ऐसे लोगों का। शुक्र पर्वत अच्छा, अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, ये सारे लक्षण व्यक्ति में पाए जाते हैं। अब इनकी हृदय रेखा को समझने की कोशिश करते हैं। हृदय रेखा पूरी देखिए जुपिटर से निकलती है।
पूरी। इस तरह की कंडीशन हो तो ऐसे लोग, मराठी में कहावत है देव मानुस, और हिंदी में भगवान का आदमी, यानी देवदूत समझो इनको। इस तरह के लोग होते हैं। सबका भला करना, किसी के प्रति इनको द्वेष नहीं आता। लोग इनकी इस मानसिकता का फायदा भी उठाते हैं, लोग इनका यूज भी लेते हैं, ये भी देखा गया। हाँ, इनको प्यार का प्रदर्शन करना बहुत अच्छी तरह आता है। और ये माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में रहती है। और एक आध फ्लड लाइन है, व्यक्ति दुखी हुई हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। माइंड लाइन व्यवस्थित यहाँ से चल रही है। थोड़े से प्लानिंग ज़्यादा बनाने वाले इंसान होंगे और ये चलकर यहाँ तक चल रही है। तो माइंड लाइन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, एकदम शार्प माइंड लाइन है, ऐसी कोई बड़ी तकलीफ माइंड लाइन पर नहीं है। अब जीवन रेखा पर चले। जीवन रेखा पर एक थर्टी टू के आसपास नियर एंड डियरर की डेथ हुई होगी इनके। उसके बाद तुरंत राहु रेखा आई, इस रेखा ने इनको डिस्टर्ब किया होगा। उसके बाद छोटी छोटी राहु रेखा thirty five, thirty seven, thirty eight, छोटी छोटी राहु रेखा इनको डिस्टर्ब कर रही होगी, की होगी। अब स्ट्रेट फोटो पर चलते हैं। उसके बाद फोर्टी टू के आसपास बड़ी राहु रेखा ने काटा, यहाँ पर काफ़ी पेन उठाया होगा इन्होंने। उसके बाद फोर्टी फाइव में एक राहु रेखा ने काटा। उसके बाद फोर्टी सेवन में एक राहु रेखा ने काटा और नियर एंड डियरर की डेथ की लाइन भी शो हो रही है। उसके बाद फोर्टी नाइन के आसपास ऑफशूट है, कोई सफलता मिली होगी इनको। फिफ्टी टू के आसपास भी ऑफशूट है और राहु रेखा है। फिफ्टी फोर में भी राहु रेखा है और एक ऑफशूट था। और यहाँ पर एक यहाँ पर 56 के आसपास भी कोई नियर एंड डियरर की डेथ हुई होगी और उसके बाद 58 एंड हाफ के आसपास एक राहु रेखा ने काटा वापस, जो ये वर्तमान पीरियड तक चल रही है इनको। और उसके जस्ट बाद एक ऑफशूट है और इन्होंने प्रॉपर्टी खरीद ली है, ये प्रॉपर्टी का योग है, इन्होंने प्रॉपर्टी खरीद ली है, आधा स्टैम्प ड्यूटी का पैसा सेव कर चुके, आधे की अरेंजमेंट बाकी है। तो ये राहु रेखा पूरी होते ही ये कार्य इनके जीवन में होने वाला है। तो ये इनके जीवन में एक और प्रॉपर्टी का योग यहाँ पर दिख रहा है। उसके बाद 60 के आसपास नियर एंड डियरर की डेथ है। 62 एंड हाफ में एक छोटी सी राहु रेखा है। 65 में ऑफशूट है और नियर एंड डियरर की डेथ है। 68 में ऑफशूट है और 71 में एक ऑफशूट है और नियर एंड डियरर की डेथ है और ये यात्रा रेखा है। तो इस तरह से इनका जीवन आगे का भी रास्ता क्लियर है। अब धन रेखा पर देखें, धन रेखा पर एक कट लगा 31 या 32 के आसपास कोई पारिवारिक खर्चा आया होगा इनको। उसके बाद 36 के आसपास कट लगा, फिर छोटा कट 39 के आसपास या तो इन्वेस्टमेंट होगा या कोई रुकावट आई होगी, हाँ लॉस हुआ होगा। उसके बाद एक छोटा सा कट 42 के आसपास है, एक बड़ा कट 48 के आसपास इनके जीवन में है। यहाँ पर इनको अच्छा खासा लंबा आर्थिक नुकसान भी हुआ है, ये मैं इनसे कंफर्म भी कर चुका हूँ। अब इस यहाँ पर धन रेखा पर देखें तो एक कट लगभग 61 या 62 के आसपास मेन लाइन पर आएगा, तो थोड़ा सा आर्थिक नुकसान मिलेगा इनको। ये इन्वेस्टमेंट की लाइन है, उस पर भी एक कट 56 एंड हाफ के आसपास, फिर एक छोटा कट 58 के आसपास, एक छोटा सा कट 60 या 61 के आसपास है और उसके दो साल के बाद एक और छोटा सा कट है। इतने कट इनको जीवन में थोड़ा सा आर्थिक नुकसान देंगे। अब इनकी धन रेखा को समझने की कोशिश करते हैं। ये इनकी धन रेखा, इस धन रेखा को देखें तो ये जो पीरियड गया होगा 36 से लेकर इतना पीरियड तो मैक्सिमम यहाँ तक 42 तक तो बहुत ज़्यादा खराब, और फोर्टी सेवन तक भी इसको ख़राब गिन सकते हैं, यानी आने के पहले सामने एक्सपेंस तैयार। उसके बाद थोड़ी सी व्यवस्थित चली लाइन, पर इतनी खास नहीं। और ये लाइन को देखें, साइड वाली लाइन जो इन्वेस्टमेंट की है, उसमें देखिए ये दो तीन साल इनके सुनहरे गए होंगे। यहाँ पर इनके जीवन में पैसा अच्छा खासा आया होगा। ये तीन साल का पीरियड, पचपन तक का समय इनको अच्छा मिला होगा, तीन साल का, ढाई या तीन साल का, यानी पचपन के पहले तीन साल, बावन से लेकर पचपन तक इनके जीवन में अच्छी ग्रोथ रही होगी। उसके बाद ये 58 या 59 के आसपास से ये लाइन अति सुंदर बन रही है अप टू एंड तक, और एक लाइन और जनरेट होगी, वो भी इनको अच्छा खासा ग्रोथ देगी। यानी आने वाला समय इनके जीवन में भाग्योदय लिखा हुआ है, अप टू मरने तक काफ़ी सुंदर लाइन है, काफ़ी सुंदर लाइन है। उसके पहले ऐसा कोई दम नहीं था, सरकारी जॉब होने के बावजूद भी कोई भी दम नहीं था इन लाइनों में, इतना खास दम नहीं था। पर 58 हाफ या 59 के बाद, साथ में अभी ये राहु रेखा ने भी काटा है तो इसका भी इफेक्ट चल रहा होगा। कि जैसे इफेक्ट पूरा होगा यहाँ से इनके जीवन में ग्रोथ मिलनी चालू हो जाएगी। यानी जो कमा रहे थे उससे कई गुना पैसा अब इनके जीवन में आने वाला है। मेरी इनसे बात भी हुई, अच्छे खासे प्रोजेक्ट इन्होंने कंप्लीट किए हुए हैं, केवल फाइनलाइज होने की तैयारी में। तो ये लाइन इनको बुढ़ापे तक जब तक जिएंगे तब तक अच्छा खासा पैसा ये अपने जीवन में देखने वाले, अच्छा खासा। तो अब ये भाग्योदय अब जाकर इनके जीवन में होने वाला है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।